हेलो गाइस, वेलकम टू मैं व्लोग, आज का आमरा व्लोग होने वाला है गोवर्दन इको विलेच जो की पालिगर में है, गाड़ी से जाने वाले है, विरार से अल्मोस्ट 59 किलो मिटर से, अभी दोस्त के पास जाऊँगा, रूतिक, उसकी गाड़ी लिके जाने वाले है, म अभी और वो 12.30 से 4.30 बंद भी रहता है, इसके लिए फिर हमने डिसाइड किया कि दूफेर को ही निकलते, तो अभी 2.30 हुआ है, अभी आपको सिधा मिलते हैं पालिगर पे, अभी हम पहुच चुके हैं, गोवर्दन इको विलेज, जो की मिनी विरिंदावन है, मेन वाला तो यूपी में है, यह मिनी विरिंदावन है, यहाँ पे आते ही आपको फुच रिसेप्शन और बाहर पार्किंग मिलेगा, अंदर आते ही आपको यहाँ का सबसे मेन मंदिर है, वो देखने मिलेगा, वो आप भी आपको हम दिखाते हैं. वो वाइस रहे था है, फिर बगंगां का ग्र्वाश बपती ही न था है. ईपित बिल्ग का में हैं, हैं तो छराद भी बीऑ, रएट के रहा बीपी हो, रैलए स्टेसिंग बनाया, ज़ी ये ईसी रिखेसे, इक्ति में सावरेपा थाटने एक जज्मेंट देहें, जचा की शना है, कि शना हम जोड़ा है, ऑटना पत जज्जमेंट ने ज़हें, जोड यहां का सबसे मेन मंदीर था जिस में श्री राधा कृष्णा और बलराम जी की मूर्ति है जश्ट यह मंदीर जो भी मेन वाला था वो मंदीर के थोड़ा आगे आते ही लेफ्ट में और एक मंदीर है श्री श्री राधा मदमोहन टेंपल वो अभी टेंपल आपको दिखाता हूँ मैं करेंण से लेफ्ट में और श्री जोल्त करूं सिधा आओगे तो आपको ये में मंदिर दिखेगा में मंदिर के जश्ट आगे, वहाँ पे उदर वो गार्डन है, उसके साइड में इस्सेंड वाला मंदिर है और वो जो गेट दिख रहा है वहाँ से आप सबो टूर पे जा सकते हो वह पे डा गाइड रहता है गाइड से आप जा सकते हो उसका जो टाइमिंग है वह वन वन आर पे है जैसे 456 ऐसे टाइमिंग पर आता है और आप उनके साथ ही जा सकते हो आपको अके लिए बेचेगे नहीं तो गेट के जश्ट राइट साइड में वाश्रूम है मुझे बहुत दिक्कत दुआ था वाश्रूम डूडने के लिए इसके लिए आपको बता दिया और जश्ट यह में मंदीर है उसके सामने ही कैफिटेरिया है जहां पर आप से स्नैक्स कर सकते हो अभी टाइम हुआ है 545 हुआ है छे बज़े का वह चे बच जाएंगे तो वह गाइड आएगा फिर उसके साथ हमको अंदर बेजेंगे यह चीज नोट करना आपको अकेले बिल्कुल नहीं बेजेंगे वह अंदर 11R पर आते है और तब भी उनके साथ ही आपको अंदर बेजेंगे 4566 लास्ट है 6 बज़े के बाद आप अंदर नहीं जा सकते अभी हमको अंदर आने दिया क्या गाइड वाइड तो कुछ था नहीं अभी शायद लास्ट का चे बज़े का है इसके लिए डैरेक बेज दिया खाली पगोड इतना रुका के रखा गाइड के लिए शायद लास्ट का है इसके लिए लेकिन आप जब भी आओगे ध्यान रखना 456 अब वहाँ से एंट्री करोगे सामने ही आपको डैरेक्शन बोड दिखेगा यहाँ पे तो सब कॉटेजिस है सामने वरिंदावन फॉरेस्ट है तो आगे जाके देखते हैं सब पिर में के दो आगे बिखे अधनी ही आगे एंटला कि करोने ही ंद्री की अधिए भी आगें व्हाँ पिएक गेनी ही आगे डोगे टीदावरिक्वीन you चाहिए ननार नहों तेर काट थे थार नहों. आम तम्मावा जातावे तो लक्ष्मी अन्वगामिन्म् जास्यामिरन्यं बिंदें गामश्वं पुरुशान्म स्वाब आइधाद्ष्री इदम न्वबाव अभी जो आपने देखा था वो था 6 o'clock का गोवरदन आरती उसके बाद 620 का होता है यमूना आरती वो दोनों हम लोग ने अभी अटेंड किया अभी थोड़ा वहत आगे जा रहें देख रहें कर दो दो दोड़ा वहत रहें देखा रहें देखा है तो यह था अमारा आज का व्लोग गोवर्दन इको विलेच पे जो किमी है मिनी व्रिंदावन अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेर और सस्क्राइब और सी यू इन नेक्स वीडियो थैंक यू